ये है लोहे का पुल। आप देखिए किस तरीके से इस पर ट्रेन चलती चली जा रही है। एक मालगाड़ी है जो लोहे के पुल से होकर गुजर रही है, एक लंबी मालगाड़ी, लोहे का पुल। ये अंग्रेजों का बनवाया हुआ पुल है। अठारह में इस पर काम शुरू हुआ, अठारह में यह पुल कंप्लीट हो गया। तब आज की तरह की तकनीक नहीं थी। ये पुल अपने आप में खास है। लोहे का पुल इस नाम से ये पुल मशहूर है और इसको अठारह में आवाजाही के लिए खोल दिया गया था। ऊपर रेलवे है, नीचे इसमें सड़क का मार्ग है और यह पुल अभी तक काम कर रहा है, लगातार काम कर रहा है। मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा ये पूरी ट्रेन दिखाएं किस तरीके से इस पुल से निकल रही है और लगातार ये ट्रेन आगे बढ़ती जा रही है। लेकिन इस पुल पर रिस्ट्रिक्शंस हैं, कासन है। कासन इसलिए है क्योंकि ये पुल काफ़ी पुराना हो चुका है। इस पर तेज रफ्तार में गाड़ियों को गुजारा नहीं जा सकता है। 15 से 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से इस पर से होकर ट्रेनें गुजरती हैं। और अगर हम इस पुल की तकनीक की बात करेंगे तो वेल फाउंडेशन पर बना हुआ ये पुल है और इसमें ईंटों का इस्तेमाल किया गया था, यानी इसमें जो फाउंडेशन बनी हुई है उसमें ईंटों का इस्तेमाल किया गया। और जिस जगह पर मैं खड़ा हूं ये नया पुल बन रहा है। आप सोचिए, ये आज़ाद भारत में बन रहा है और आज़ाद भारत में बनने वाला पुल उन्नीस सौ सत्तानवे में इसकी पूरी योजना बनाई गई और योजना बनाकर जब काम शुरू किया गया तो काम में बार-बार बाधाएं आईं। पहले एलएनटी को काम दिया गया, एलएनटी ने काम शुरू किया तो उसके बाद आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कहीं ना कहीं बाधा बनकर आया। इसकी फाउंडेशन का काम बड़ी तेजी से किया गया, लेकिन 5 वेल फाउंडेशन में दिक्कतें आनी शुरू हुई। बाद में एलएनटी का कॉन्ट्रैक्ट रद्द कर दिया गया और उसके बाद अब दोबारा ये काम शुरू हुआ है। 2016 से एक बार काम ने फिर से तेजी पकड़ी। बीच में कोरोना का पीरियड आया, उसके बाद हम कह सकते हैं एक बार फिर से तेजी आई है। यहाँ पर जिस जगह पर मैं खड़ा हूँ, इस जगह पर अगर आप ऊपर की तरफ देखें, ऊपर दिखाइए, ऊपर एक यहाँ पर कैंटिलीवर लिफ्ट है, एक खास तरीके की क्रेन है जो क्या करती है, नीचे से 4-4 5-5 टन की जो चीजें हैं, गर्डर के एलिमेंट्स हैं, उनको उठाकर आगे लगाती है। कैंटिलीवर मेथड से ये पुल बनाया जा रहा है। यानी यहाँ पर मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि वो दूसरा हिस्सा दिखाएं उधर का। कैंटिलीवर मेथड में क्या होता है, आगे सपोर्ट नहीं होता है, पीछे से सपोर्ट होता है और धीरे-धीरे करके आगे जो मेंबर लगाए जाते हैं, आगे जो हिस्से जोड़े जाते हैं, उनको उठाकर वहाँ पर फिक्स किया जाता है और फिक्स करके फिर आगे बढ़ा जाता है। यानी कैंटिलीवर मेथड से इस पूरे पुल को पूरा किया जा रहा है और यहाँ पर काम ने तेजी पकड़ ली है। रेलवे का कहना है कि सितंबर 2023 तक इस काम को पूरा कर दिया जाएगा और जो काम पूरा हो चुका है, मैं कहूँगा कैमरामैन से वो दिखाएं, ये जो काम पूरा हो चुका है वो आप देख सकते हैं। 875 मीटर लंबा ये पुल है और इस पुल की अगर हम बात करेंगे तो ये पुल कहीं ना कहीं गर्डर पुल है। कंपोजिट गर्डर इसमें जो लगाए जाएंगे। इस समय जो गर्डर लगाए जा चुके हैं वो हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ होता क्या है, पीछे आप एक ट्राली देख रहे हैं, देखिए ट्राली रखी हुई है, इसमें भारी भरकम जो गर्डर हैं उसके हिस्से लाए जाते हैं, उसके बाद यहाँ पर लाकर उसको आगे ले जाया जाता है। यहाँ पर पटरी बिछी हुई है, ये टेम्परेरी पटरी है, ये रेलवे की पटरी नहीं है, लेकिन इससे जब ट्राली आगे गुजरती है तो सामान को आगे पहुंचाया जाता है। फिर वहाँ से हम कह सकते हैं क्रेन उठाती है, क्रेन लिफ्ट करती है। ये खास तरीके की कैंटीलीवर लिफ्ट है जो पाँच टन का जो भार है उसे आसानी से उठा सकती है और इसको आगे लगाया जाता है और धीरे-धीरे करके ये आगे बढ़ता जाता है पुल। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से भारी भरकम तरीके से इसमें लोहे के रस्से लगे हुए हैं। देखिए लोहे के रस्से लगे हुए हैं जिनसे ये जोड़ा जाता है और एक एक स्पैन जिसकी अगर यहाँ पर हम खड़े हैं वहाँ की लंबाई की बात करें तो इकसठ मीटर लंबा स्पैन है और इकसठ मीटर लंबा स्पैन है। लगातार इस पर काम किया जा रहा है और जो बीच के हिस्से हैं अगर हम वहाँ की बात करें तो वेल फाउंडेशन के अंदर पाइलिंग की गई है, क्योंकि आईआईटी दिल्ली ने सुझाव दिया है कि इसमें पाइलिंग की जाए और उसके बाद ऊपर का काम किया जाए। जो ऊपर की लेयर है वो डाली जा रही है। सामने देखिए किस तरीके से पियर के ऊपर एक पूरी लेयर बनाई जा रही है, कंक्रीट डाला जा रहा है और ये पुल आगे जाकर हम कह सकते हैं सलीमगढ़ फोर्ट से पहले मुड़ जाएगा। यानी सलीमगढ़ फोर्ट जब पड़ेगा उससे पहले इसको मोड़ दिया गया है क्योंकि इसका रास्ता बदला गया है। एएसआई ने जो सुझाव दिया उसको फॉलो किया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पुल की फाउंडेशन तैयार हो चुकी है, जगह-जगह पर पाइलिंग का काम पूरा कर लिया गया है। अब सब स्ट्रक्चर का काम पूरा किया जा रहा है, यानी ऊपर जो चीज़ें हैं उनको पूरा किया जा रहा है और धीरे-धीरे करके इस पुल को पूरा किया जाना है। रेलवे का कहना है कि इसको 2023 सितंबर तक पूरा कर लिया जाएगा, यानी अगले एक साल में यह पुल बनकर तैयार हो जाएगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, कई लोगों को लगता होगा कि अरे अंग्रेजों ने तो जल्दी काम कर लिया, क्योंकि तीन साल में यह पुल पूरा कर लिया। ऐसा पुल जो हम कह सकते हैं जिस पर सड़क का मार्ग भी है और ऊपर रेलवे भी है और तब से चल रहा है। आप समझिए अठारह सौ सड़सठ से लगातार ये इस्तेमाल में है।
बीच में इसको मजबूत भी किया गया, क्योंकि इसकी उम्र खत्म हो गई, लेकिन रेलवे ने इसको मजबूत किया और इसको एक तरीके से इस्तेमाल में लाया जा रहा है। लेकिन इसकी उम्र पूरी हो गई है, ये निश्चित तौर पर कहा जा सकता है। लिहाजा रेलवे तेज रफ्तार के लिए नया पुल बना रही है। हालांकि इस पुल को बनने में 20 साल से ज़्यादा लगे हैं, लेकिन अब उम्मीद जग गई है। अब उम्मीद है कि ये पुल जल्दी पूरा होगा। भारत जहां एक तरफ बड़े-बड़े पुल बनाने का दावा कर रहा है, चिनाब ब्रिज बन रहा है, दूसरे पुल बन रहे हैं, तो राजधानी दिल्ली का हाल देखिए, इस पुल को बनने में इतना समय लग गया। आप समझिए, एक डिपार्टमेंट दूसरे डिपार्टमेंट में आपस में तालमेल ही नहीं है। यानी जब पुल बन रहा था तब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को समझ में नहीं आया और बीच में रोक दिया काम। आप समझिए, आपस में तालमेल ही नहीं है। अब पूरा तालमेल बिठाया गया है, अब ये पुल बन रहा है, लगातार इस पर काम किया जा रहा है। एक प्राइवेट कंपनी इसके काम को अंजाम दे रही है और लगातार रेलवे इस पर नज़र रखे हुए है, क्योंकि इस समय जो रेल मंत्रालय है वो इस पुल को जल्द से जल्द पूरा होना देखना चाहता है। उसका कहना है इसको जल्द से जल्द पूरा करिए। तो यहाँ पर जो काम है वो तेजी पकड़ चुका है, ऐसा कहा जा सकता है। और एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, ये जो जॉइंट्स हैं, अगर इनकी बात करें, जब ये कैंटिलीवर मेथड से आगे बढ़ाए जाते हैं तो इनके जॉइंट्स पर जो बोल्ट लगे हुए हैं, नट बोल्ट, अगर हम उसकी बात करें तो तकरीबन 500 नट बोल्ट एक एक जॉइंट पर लगते हैं। तो इसको भी ध्यान रखा जाता है, कहीं कोई दिक्कत ना हो, कहीं कोई हीला हवाली ना हो, कोई परेशानी ना हो। जब ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर पड़ जाएगा, यहाँ से आर पार, यानी शाहदरे के एंड से लेकर पुरानी दिल्ली वाले एंड तक अगर ये पड़ जाएगा, उसके बाद इसमें हम कह सकते हैं पटरी बिछाने का काम शुरू होगा, कंपोजिट गर्डर डालने का काम शुरू होगा, कंक्रीटिंग का काम शुरू होगा और उसके बाद इस पुल को तैयार कर दिया जाएगा। टारगेट दे दिए गए हैं, सितंबर 2023 तक इस पुल को पूरा कर लिया जाना है। कैमरामैन हेमंत के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, दिल्ली।